हम यही आप सब लोगों से हम निवेदन कर रहे हैं, अपील कर रहे हैं, क्योंकि आज इस प्रदेश के अंदर में यूपीए गठबंधन की सरकार है, हेमंत सोरेन के नेतृत्व में यह सरकार चल रही है। कांग्रेस पार्टी, राष्ट्रीय जनता दल, झारखंड मुक्ति मोर्चा, ये सब मिलकर के लोग सरकार चला रहे हैं। लेकिन अगर आप याद करिए कि 2019 में जब सरकार बनी तो इस सरकार ने लंबी चौड़ी बातें की थी। नौजवानों के लिए क्या कहा था कि 5 लाख लोगों को रोजगार देंगे, नौकरी देंगे और नहीं तो भत्ता देंगे। भत्ता भी कहा था 5,000, 7,500। और ये बाहर में नहीं कहा था कि चुनावी सभा में नहीं कहा था, झारखंड के विधानसभा में उनके वित्त मंत्री ने भाषण में कहा था और वो आज भी किताब में वो उल्लेख है। आप बताओ कि नौजवान यहाँ के कितनी नौजवानों को नौकरी मिला इन 5 वर्षों, इन 3 वर्षों में? रोजगार तो मिला नहीं, बल्कि जो लोग रोजगार में लगे हुए थे वो लोग भी बेरोजगार हो गए। और साथ साथ इतना ही नहीं, जिन लोगों ने कहा था कि हम भत्ता देंगे, एक भी किसी को भत्ता नहीं दिया। और इसलिए मैं आप सब लोगों से यही कहने के लिए आया हूं, यही अवसर है, यह उपचुनाव आप सब लोगों के अवसर उपलब्ध कराया है। जो वादा करता है और उसको जो पूरा नहीं करता है फिर उनको जवाब देना चाहिए और इस बार उसको यहां से विदा करिए। यही मैं आप सब लोगों से निवेदन और अपील करने के लिए मैं आया, क्योंकि इस प्रकार के जो लोग वादा करते हैं पूरा निभाते नहीं है तो फिर उनको कभी वोट नहीं देना चाहिए। मैं आप सब लोगों से यही कहूंगा। और अपने तो आप लोगों ने संकल्प लिया ही है, लेकिन गांव में जाएंगे, घरों में जाएंगे, आस पड़ोस में जो भी लोग हैं, हित कुटुंब में जो लोग हैं, उन लोगों को समझाना है भाई ये जो कांग्रेस पार्टी है, ये झारखंड मुक्ति मोर्चा है, राष्ट्रीय जनता दल है, ये लोग झारखंड की जनता के लिए राजनीति नहीं करता है। ये लोग अपने लिए राजनीति करते हैं, परिवार के लिए राजनीति, पैसे के लिए राजनीति करते हैं। इसलिए बैंक बैलेंस लगातार इन लोगों की बढ़ रही है। और कैसे बढ़ा रहे हैं, आज इस प्रदेश में आज लूट मची हुई है। इतनी लूट तो आज तक कभी हुआ नहीं था। और सत्ता में बैठ कर के लोग सब कुछ लुटवा रहे हैं। नदी की बालू को भी लोग लुटवा रहे हैं, पत्थर को लुटा रहे हैं, कोयला को लुटा रहे हैं। आज इस प्रदेश में हालत ये है, अगर कोई गांव घर में छोटा सा प्रधानमंत्री आवास ही लोग बना रहे हैं तो उनको घर बनाने के लिए बालू नहीं नसीब हो रहा है। नदी नाला से बालू लेकर के अगर लोग आते हैं तो पुलिस वाले पकड़ लेते हैं, जेल में डाल देते हैं, केस करते हैं या घूस लेते हैं, तभी वो छोड़ते हैं। है कि बात नहीं? बताओ, कोई हम झूठ बोल रहे हैं क्या?
आप याद करिए, जब झारखंड राज्य बना था उस समय बाबूलाल मारंडी मुख्यमंत्री थे, पता है ना? और आपकी इसी क्षेत्र से हम विधायक भी बने थे। और उस समय नदी नाला की बालू को हमने फ्री कर दिया था, किसी को पैसा नहीं लगता था, कोई पकड़ने वाला नहीं था। फ्री था कि नहीं था? अपना तो घर बनाइए, ससुराल भी अगल बगल में है तो बालू लेकर के चले जाइए, कोई पुलिस पकड़ने वाला नहीं था, कोई हिम्मत नहीं कर सकता था। लेकिन आज तो झारखंड के लोगों को घर बनाने के लिए बालू तक नसीब नहीं है। अब ये हालत है इस राज्य की। और इसलिए क्योंकि आज ये बालू ये यहां लूट इसलिए हो रही है क्योंकि जो लूट की पैसा है इस सरकार की खजाना में नहीं जा रहा है, सत्ता में बैठे हुए लोग हैं उन लोगों की तिजोरी भर रहा है।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।